आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं, बात करने वाले हैं ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड के बारे में कि ये ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड था क्या, ये प्रोग्राम क्यों लाया गया, इसका पर्पस क्या था। तो आज के इस वीडियो में हम इस प्रोग्राम के बारे में जानेंगे, समझेंगे। तो हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले हम इसकी अगर वर्ड मीनिंग समझें कि ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड, तो ऑपरेशन का क्या मतलब होता है? तो ऑपरेशन का मतलब होता है किसी भी काम को जल्दी से जल्दी पूरा करना। अक्सर आपने जो शब्द है हॉस्पिटल के संदर्भ में सुना होगा कि जब पेशेंट की हालत बहुत क्रिटिकल होती है तो उसका ऑपरेशन होता है ताकि उसकी कंडीशन को जल्दी से जल्दी सुधारा जा सके। तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं एजुकेशन की, ठीक है, कि एजुकेशन इसको और बेहतर बनाने के लिए, टीचिंग लर्निंग प्रोसेस को बेहतर बनाने के लिए इस ऑपरेशन वर्ड की बात की जा रही है। और अगर हम ब्लैक बोर्ड की बात करें तो इस प्रोग्राम के अकॉर्डिंग ब्लैक बोर्ड का मतलब आ, स्कूल क्लासरूम में इस्तेमाल होने वाले उस बोर्ड से नहीं है जिस पे टीचर जो है काम करवाते हैं। यहाँ पे ब्लैक बोर्ड का मतलब है एक स्कूल में जो नेसेसरी रिसोर्सेस होते हैं, जो आवश्यक संसाधन होते हैं उससे है, चाहे स्कूल बिल्डिंग हो गई, चाहे स्कूल में टॉयलेट्स हो गए, ठीक है, चाहे क्लासरूम में टीचिंग लर्निंग मटेरियल हो गया, चाहे टीचर्स हो गए। तो यहाँ पे ब्लैक बोर्ड का मतलब जो है स्कूल में जो रिसोर्सेस हैं, जो संसाधन है, जो स्कूल इंफ्रास्ट्रक्चर है उससे है, ठीक है। तो अगर हम इसको जाने operation blackboard kya hai, तो ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड विद्यालयों में आवश्यक संसाधन की व्यवस्था का प्रतीक है। कि इस प्रोग्राम के माध्यम से किस क्या बात की गई कि स्कूल में जो नेसेसरी जो रिसोर्सेस हैं वो अवेलेबल करवाए जाएं ताकि टीचिंग लर्निंग जो प्रोसेस है वो बेहतर हो सके, बच्चे स्कूल की तरफ अट्रैक्ट हो सके। तो इसलिए प्रोग्राम आया, ठीक है। तो इसका कंसेप्ट आप समझ गए होंगे। तो फिर ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड, तो operation blackboard has been implemented in 1987, कि ये जो प्रोग्राम है ये कब आया? 1987 में by the government of India, Bharat सरकार के द्वारा, as per the recommendation submitted by NPE 1986, कि नई शिक्षा नीति जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति थी 1986 की, 1986 की, तो उसमें बात की गई कि हमारे यहाँ पे जो प्राइमरी एजुकेशन है, एजुकेशन है, इसके इंफ्रास्ट्रक्चर को और बेहतर बनाया जाए, बच्चों को स्कूल की तरफ अट्रैक्ट किया जाए, जो नेसेसरी जो टीचिंग लर्निंग जो मटेरियल है, जो रिसोर्सेज है वो स्कूल में अवेलेबल करवाए जाए। तो 1986 की पॉलिसी में बात की गई, तो उसी को इंप्लीमेंट करते हुए 1987 में आया ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड, ठीक है। The main goal of this program was to provide minimum essential services to all the primary school in the country, कि इस कार्यक्रम का मुख्य लक्ष्य क्या था, देश के सभी प्राथमिक जो विद्यालय हैं, प्राइमरी स्कूल हैं, उनमें न्यूनतम आवश्यक सेवाएं प्रदान करना है। चाहे हम चौक की बात करें, चाहे टीचिंग एड की बात करें, चाहे हम ब्लैक बोर्ड की बात करें, चाहे हम क्लासरूम्स की बात करें, चाहे टीचर्स टीचर्स की बात करें, तो जो मिनिमम रिसोर्सेज हैं हर स्कूल में कम से कम वो अवेलेबल करवाए जाएं ताकि बच्चों को एजुकेशन मिल सके।
तो इस प्रोग्राम की बात करें तो यहाँ पे स्कूल इंफ्रास्ट्रक्चर को और बेहतर बनाने की बात की जा रही है, ठीक है। अगर हम इसके ऑब्जेक्टिव की बात करें, to provide minimum educational material resources in primary school, तो मटेरियल भी आप कह सकते हैं, रिसोर्सेज भी कह सकते हैं कि प्राथमिक विद्यालयों में न्यूनतम शिक्षण सामग्री या साधन उपलब्ध करवाना। To improve the quality of primary education, की प्राथमिक शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार करना। To reduce wastage and stagnation rate, कि अपव्यय और ठहराव की दर को कम करना। तो जैसे मैंने अपने पहले की वीडियो में बताया कि वेस्टेज का मतलब है कि जब कोई बच्चा स्कूल में एडमिशन लेता है, मान लो कोई फर्स्ट क्लास में क्लास में एडमिशन लिया और फोर्थ क्लास में उसने छोड़ दिया, तो मतलब क्या है कि उसने अपनी स्कूलिंग पूरी नहीं की, तो चार साल जो उसने पढ़ाई की, तो एक तरह से गवर्नमेंट ने चार साल उस पर जो भी पैसे खर्च किए वो गवर्नमेंट के खराब गए, क्योंकि गवर्नमेंट का तो एक ऑब्जेक्टिव था कि इसको इसकी पूरी स्कूलिंग कंप्लीट करनी है, लेकिन बच्चे ने तो अपनी स्कूलिंग कंप्लीट ही नहीं की, फिफ्थ क्लास पास ही नहीं की। तो मतलब क्या है कि जो रिसोर्सेज चार साल तक उस पर लगे वो खराब गए। इसी तरह से अगर हम स्टेगनेशन की बात करते हैं तो एक बच्चा मान लो एक ही क्लास में बार बार फेल हो रहा है, तो मतलब क्या है कि उस पर जो रिसोर्सेज हैं और बच्चों से ज्यादा लग रहे हैं। तो जो ये प्रॉब्लम था वेस्टेज एंड स्टेगनेशन का, इसको कम करना है ताकि बच्चा स्कूल ना छोड़े। स्कूल में अगर उसको जो रिसोर्सेज मिलेंगे, टीचर्स अवेलेबल रहेंगे, तो बच्चा पढ़ाई में इंटरेस्ट लेगा, अपनी एजुकेशन कंप्लीट करेगा। इसी के साथ साथ अगर बच्चे को अच्छे से पढ़ाया जाए, समझाया जाए, तो फेल भी नहीं होगा, हमेशा आगे बढ़ता रहेगा। तो इसका एक उद्देश्य क्या था, to reduce wastage and stagnation, की अपव्यय और ठहराव की दर को कम करना। To attract all children specially girls to primary education, कि सभी बच्चों को विशेषकर लड़कियों को प्राथमिक शिक्षा की ओर आकर्षित करना। और बच्चे आकर्षित कब होंगे? जब स्कूल बिल्डिंग अच्छी होगी, स्कूल में टॉयलेट्स होंगे, पीने के पानी होंगे, क्लासरूम अच्छी होंगी, टीचर्स होंगे, तभी तो बच्चे अट्रैक्ट होंगे। तो इस सारी जो रिसोर्सेज हैं ये अवेलेबल करने की बात इस प्रोग्राम में कही गई। और अगर हम इसके फीचर्स की बात करें, विशेषताओं की बात करें, तो every primary school should have at least two classroom and one बरामदा या गैलरी, हम इसको कह सकते हैं कि प्रत्येक प्राथमिक विद्यालय में कम से कम दो कक्षाएं और एक बरामदा हो, ठीक है। तो आप ये सोच सकते हैं कि आप आज के टाइम में स्कूल में जा रहे हैं, आपको इतने सारे रूम्स मिल जाते हैं, लेकिन उस टाइम 1987 की बात करें तो उस टाइम स्कूल में अगर एक क्लासरूम भी होता था तो वो भी बहुत था। तो उस टाइम क्या कहा गया कि हर स्कूल में कम से कम दो क्लासरूम बच्चों के पढ़ने के लिए तो हो। It is necessary to have two teachers in the school, one which is a woman, कि हर स्कूल में कम से कम दो टीचर होने चाहिए। और इसमें वुमेन का रेशो कितना होना चाहिए, फिफ्टी परसेंट, कि फिफ्टी, फिफ्टी परसेंट जो टीचर्स हैं वो वुमेन होने चाहिए, ताकि जो गर्ल्स चाइल्ड हैं वो भी, उनको भी स्कूल की तरफ अट्रैक्ट कर सके, उनको भी एक सिक्योरिटी मिल सके।
There should be availability of necessary education material tools in the school, कि विद्यालय में आवश्यक शिक्षण जो साधन होते हैं उनको उपलब्ध कराया जाए, चाहे चौक हो गया, डस्टर हो गया, ब्लैक बोर्ड हो गया, ठीक है। इसके अलावा और जो टीचिंग लर्निंग मटेरियल है, चार्ट पेपर्स हैं, मॉडल्स हैं, तो ये जो है ये उपलब्ध करवाया जाए। Separate toilet should be provided for girls and boys, की लड़कियों के लिए और लड़कों के लिए अलग शौचालय की व्यवस्था हो, क्योंकि ये बहुत बड़ा इशू था कि स्कूल में टॉयलेट होते ही नहीं थे, तो इसलिए भी गर्ल्स स्कूल की तरफ नहीं जाती थी। तो इसलिए इसमें कहा गया कि स्कूल में टॉयलेट होने चाहिए, गर्ल्स के लिए अलग होने चाहिए, बॉयज के लिए अलग होने चाहिए। और अगर हम इस प्रोग्राम की बात करें expansion of operation blackboard, आगे चलकर इस प्रोग्राम को एक्सपेंड किया गया 1992 में, जब प्लान ऑफ एक्शन आया, एनईपी 1986 को फिर से रिव्यू किया गया और इसका जो प्लान ऑफ एक्शन 1992 में आया, तो इसमें कहा क्या कहा गया कि विद्यालयों में दो कमरों की जगह तीन कमरे हों और दो टीचर की जगह तीन टीचर होने चाहिए, ठीक है। मतलब इसको एक्सपेंड किया गया कि हर स्कूल में अब दो नहीं कम से कम तीन रूम हो, दो नहीं कम से कम मिनिमम जो टीचर होने चाहिए तीन टीचर होने चाहिए, ठीक है। इसके अलावा ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड जो था वो जो बेसिकली आया था प्राइमरी क्लासेस के लिए, प्राइमरी एजुकेशन के लिए, मतलब अप टू फिफ्थ क्लास। तो इसमें कहा गया कि इसको अपर प्राइमरी मतलब एट्थ क्लास तक इसको एक्सटेंड किया जाए। मतलब क्या था कि इसको प्राइमरी से अपर, अपर प्राइमरी मतलब फिफ्थ क्लास से एट्थ क्लास तक इसको एक्सपेंड किया जाए, ठीक है। और उसके बाद हम बात करें सेकंड एक्सपेंशन 1993 1994 में फिर से इसमें आ, एक इसको एक्सटेंड किया गया। तो इसमें क्या कहा गया, देखो 1992 में तो कहा गया था कि दो से तीन क्लासरूम किए जाएं और जो टीचर दो से तीन किए जाएं और इसको प्राइमरी से अपर प्राइमरी लेवल तक बढ़ाया जाए। और 1994 3-4 की बात करें तो उसमें इस प्रोग्राम को अपर प्राइमरी लेवल तक इसको एक्सटेंड कर दिया गया, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में हमने जाना कि operation blackboard kya hai. तो अब जब आपके आप कभी इस ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड को सुनो तो कब बना था, 1986 की जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी थी, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी थी, ठीक है, तो उसमें इस चीज का जिक्र किया गया था, तो उसी का एक तरह का इम्प्लीमेंटेशन था। उसी के तहत बाद में आफ्टर वन ईयर इस प्रोग्राम को आ, लाया गया था। और इसका मेन पर्पस क्या था, इस प्रोग्राम का मेन पर्पस था स्कूल इंफ्रास्ट्रक्चर को और बेहतर बनाना, ठीक है। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।